गुड मॉर्निंग स्टुएंट इस क्लास में हम क्या करेंगे नीना एंड बैबी स्पैरो इस स्टोरी को रीड आउट करेंगे को सो लेट असे स्टार्ट क्या था कि एक छोटी बच्ची है नीना उसकी घर में बहुत ज्यादा ज्यादा था यह खुशी थी नीना आंट वास गेटिंग मैरिट ओके रीजन यह था कि नीना की जो आंट थी उनकी मैरिज होने वाली थी नीना हर फादर मदर एंड लिटल ब्रॉदर वर आल गोइंग टू दहली फॉर बैडिंग तो क्या था कि जो नीना की फादर थे मदर थे और लिटल ब्रॉदर थे और नीना यह सब लोग कहा जाने वाले थे दहली क्योंकि वैडिंग थी वहां ठीक है everyone was happy, यानि सब लोग खुशते, except Nina, केवल Nina को छोड़ कर, ठीक है, अब क्या reason था, we read out, her mother took her to the market to buy a new dress, तो क्या था कि Nina की जो मदर थी, वो Nina को कहां ले गई थी, market क्यों, buy a new dress, ठीक है, buy का मतलब होता है, purchase करना या खरीदना, ठीक है, what color would you like, mother asked, तो क्या था कि Nina की मदर ने में कौन सा color पसंद है, तो Nina क्या reply करती है, I don't want a new dress, mother said Nina, तो Nina ने कहा कि मदर, मुझे कोई dress नहीं चाहिए, ठीक है, सलवार कमीज दन, तो उन्होंने कहा, सलवार कमीज भी कुछ, Nina सुख हर है, तो Nina ने क्या करा, कि अपना सिरहला है, सुख का मतलब, ना में सिरहला है, ठीक है, जैसे हम ना में सिरहला है, मना करते हैं ना, ऐसे करके, What about those lovely white shoes, you saw last week, तो क्या हुआ कि Nina की मदर ने बताया, कि वो प्यारे white shoes, जो आपने last week देखे थे, वो, I don't want those, यानि, Nina बोलती है, मुझे वो भी नहीं चाहिए, आइदर, thank you mother, तो बताती है, ना तो मुझे dress चाहिए, और ना ही मुझे वो shoes चाहिए, और फिर बोलती है, thank you mother, Nina's mother was upset, तो क्या हुआ कि Nina की ममी जो थी, यह सब सुनकर दुखी हो गई, but she said nothing, लेकिन उनोंने कुछ नहीं का, ठीक है, nothing का मतलब कुछ नहीं, they went back home and had lunch, क्या हुआ, वो लोग घर बापस आ गए और उनोंने lunch किया, after lunch mother came and sat near Nina, क्या हुआ, lunch करने के बाद, after और before हमने class 2 में प पड़ाता ना बच्चोहा, तो लंच करने के बाद, after lunch, mother came, मतलब ममी उतकी आई, and sat near Nina, Nina के पास बैट गए, what is it child, तो वो पूस्ती क्या, यह क्या है, she asks, why did you say no to everything, यानि आप मना क्यों कर रही है, everything मतलब सभी चीज़ों के लिए, ठीक है, चलिए आगे पूट ते सुनकर, mother, I don't want to go to the wedding, तो क्या हुए, Nina मना करती है, कि मैं साधी में नहीं जाना चाहती, ठीक है, want का मतलब होता है, चाहाना, ठीक है, but why, लेकिन क्यों, यह Nina की mother ने question put up किया, what why, क्योंकि यहां देखिए, question mark है, student, तो क्या हुए, कि यह Nina की mother ने question put up किया, what why, Nina said nothing, Nina ने फिर कुछ ने कहा है, ठीक है, नीना सांत्री, उसने कुछ ने कहा है, instead two big tears rolled down, हर chicks, ठीक है, नीना ने कुछ ने कहा, जब कि वो क्या हुए, उसके गाल पर दो आशू बहने रगे, rolled down का मतलब होता है, कि नीचे को बहना, ठीक है, rolled down, हर chicks, ठीक है, mother put her arms around Nina, तो क्योंकि नीना की mother ने, Nina क पर दोनों तरफ हाथ से पकड़ा, around Nina, don't cry, और फिर उने कहा, don't cry, मत रो, my pet, मेरी बच्ची, she said, यानि ये बात, नीना की mother ने कहा, why don't you tell me, what's bothering you, तो नीना की mother ने कहा, कि why don't you tell me, आप मुझे क्यों नहीं बता देती, what's bothering you, यानि आपको क्या परिशानी है, next, more tear rolled down, Nina's cheeks, अब ये बात, जैसे ही नीना की mother ने कहा, तो क्या हुआ कि नीना की गाल पर और दो, और आंसू बहने लगे, ठीक है, mother, she said, तो क्या हुआ कि अब नीना ने कहा, मम्मी, there's a sparrow nest on the book self in my room, उसने बताया कि जहां मेरी book self, मतलब, book की जो अले मेरा है, उसके पास क्या है कि sparrow's nest है, ठीक है, and there are two baby sparrow's in the nest, और ने बताया कि उस nest में दो sparrow के बच्चे हैं, I see, mother said, ठीक है, इसके बाद दिखते है, there are just beginning to get their feed, तो उनने बताया कि यह उसकी शुरुआ आता है, पंक ने कर लेकी, and growing up, make them so hungry, और क्या है, वो लोग बड़े हो रहे हैं, इसलिए उनको भूग भी ज़्यादा लगती है, All day along they cry cheap-cheap for asking for food, क्या होता है, cheap-cheap का sound निकालते हैं वो, और वो sound क्यों निकालते हैं, क्योंकि उनको asking for food, हमेशा food के लिए बोलते हैं वो, I see, mother said, फिर mother कहती है, अच्छा, तो फिर नीना कहती है, if big हो, अगर हम गये, the whole place will be locked, यानि whole का मतलब होता है, बटा, completely, यानि whole place, यानि पूरा घर जो प्लेस होगा, वो कैसा हो जागा, बिल भी locked, बंद हो जागा, and how will papa and mama sparrow feed their babies, तो क्या होगा, कि if the whole place will be locked, यानि पूरा घर बंद हो जागा, तो कैसे जो इस पैरो के पापा और मामा हैं, वो अपने बच्चों को खाना देंगे, feed का मतलब होता है, student food, कैसे वो उनको खाना देंगे, oh Nina, cried mother, यानि जो Nina की mother थी, उन्होंने का, oh ho, giving haray big hug, यानि उन्होंने उसको गले से लगाया, इस कारण से आप साधी में नहीं जाना चाहती थी, but that's no problem at all, लेकिन ये कोई बड़ी problem नहीं है, यानि ये कोई problem नहीं है, we will leave the window open, यानि उसके mother ने बताया कि हम लोग जब जाएंगे, तो क्या होगा, कि window open करके जाएंगे, oh ho, can we mother, can we really, तो नेना कहती है, सच में हम ऐसा कर सकते हैं, हम ऐसा कर सकते हैं, yes, yes, we will remove all your things from the room and lock the door on the outside, तो उसकी mother ने बताया कि जिस room में, इस परो का nest है, उसमें से आपका जो भी सामान है, तिंक उसको क्या करेंगे, बाहर निकाल देंगे, और outside से door को बंद कर देंगे, so that the house will be perfectly safe, तो क्या होगा, इससे घर perfectly का मतलब होता है, completely या पूर्णत है, safe मतलब सुरक्षित हो जाएगा, and the papa and mama sparrow can come and go freely, तो क्या होगा, इससे sparrow की जो पापा और मदद हैं, वो आराम से आ सकते हैं, just think नहीं न, है न, जरा सोचो नहीं न, while you enjoy yourself at the wedding, यानि जब आप wedding में क्या कर रहे होंगे, enjoy कर रहे होंगे, the baby sparrow will be getting nice and fat in their nest, तो उसकी मदर बोलती हैं कि, while you enjoy yourself in wedding, जब आप wedding में enjoy कर रहे होंगे, उस time क्या होगा, the baby sparrow will be getting nice, तो उस time जो baby sparrow होंगे, वो कैसे हो जाएंगे, स्वंतर हो जाएंगे, और मोटे हो जाएंगे अपने घोसले में, good idea isn't it, तो ये एक अच्छा idea है न, तो नीना कहती है, it was a good idea, हाँ, ये अच्छा idea है, when Nina come back from the wedding, फिर क्या हुआ कि जब नीना साधी से बापस आती है घर, there were two plump life sparrow flying all over the room, तो वो देखती है कि, दो मोटे, दो मोटे sparrow क्या कर रहे है कि रूम में fly कर रहे है, and wasn't Nina thrilled, क्या हुआ और Nina ये सब देखके कैसी होगी, thrilled होगी, बहुचक क्यों होगी, ठीक क्यों, ना स्ट्वेंट हमारा ये chapter complete है, next section में हम लोग अपने question answer complete करेंगे next class में, ठीक है स्ट्वेंट, तो thank you स्ट्वेंट, heaven as day,